नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो जरूर देखो, देसी देख, बगैर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बसपा सुप्रीमो मायावती ने गौतम बुद्ध नगर लोकसभा सीट ते प्रत्याशी को ऐलान कर दियो है। ये खबर है, कल ऐलान है चुको है, नामांकन है चुको है। और दूसरी खबर है वो आपको मालूम ही पड़ गई होगी कि आम आदमी पार्टी को एकदम बहुत खुशखबरी मिली है। उनके जो सांसद है जेल में बंद है पिछले पाँच सात महीना थे, सुप्रीम कोर्ट से उनकी संजय सिंह की बेल है गई है, यानी कि जमानत है गई है। और बीजेपी के नहीं है, यानी कि डबल इंजन सरकार या तीन इंजन सरकार या सगरे इंजन की सरकार को थोड़ी सी दिक्कत बढ़ गई है, क्योंकि अब संजय सिंह भी बिल्कुल सीधे सीधे निशाने ठुकेंगे। जैसे इंडिया गठबंधन ठोक रहा है और सब ठोक रहे हैं, ऐसे को भी ठोकेंगे। हालांकि कसर बीजेपी भी कोई नहीं छोड़ रही, सरकार भी कोई नहीं छोड़ रही। प्रधानमंत्री मोदी भी मेरठ की रैली में इतनी लंबी लिस्ट बता के आए कांग्रेस की पुरानी। हालांकि कांग्रेस अब दस साल ते नहीं है, दस साल में अपनी उपलब्धि तो गिना ना पाए, लेकिन प्रधानमंत्री कांग्रेस की पूरी बही खाते को लेके वहाँ पहुँच गए हैं और खोल दियो है बही खा खातो। तो वो तो खैर दस साल तक खोल ही रहे, और जब वो सत्ता में ना तो उनसे बात ही क्या करनी है बारे में। लेकिन प्रधानमंत्री पर और कछु है ना, रोजगार की कोई बात ना, नौजवानन के नहीं है कोई बात ना है, जवानन के नहीं है कोई बात ना है, महंगाई पे कोई बात ना है, हैं, और मणिपुर पे कोई बात ना है, और लद्दाख पे कोई बात ना है, चीन पे कोई बात ना है। हम्म, ठीक है, अब कोई बात ना, पब्लिक सब समझ रही है। अब जैसे जनता जनार्दन है, जैसे जनता करेगी होनो तो वो है। लेकिन हाँ, एक चीज़ और हाई फाई चल रही है। एक यूट्यूबर हैं ध्रुव राठी, ध्रुव राठी की वीडियो एक ऐसो बिल्कुल कतई जहर बन गई है देश में। जहर को मतलब गलत मत समझियो, जहर को मतलब है कि बिल्कुल वहाँ ने तांडव काट रहा हो वीडियो ने, लगभग करोड़न में चल गई है, अठारह करोड़ तीस लाख के करीब शायद चल गई है, अगर मैं सही कह पा रहा हूँ तो। इतनी वीडियो चल गई है और वहाँ ने बिल्कुल माहौल ही ख़राब ही कर दियो सरकार को। बहुत लंबी लंबी कहानी है, जन क्या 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 बड़ी रोचक और लोग बता रहे हैं, हमने तो नहीं सुनी खैर, टाइम ही ना मिले हमें कहाँ से सुन लें वीडियो वीडियो। लेकिन लोग बता रहे हैं कि बहुत तांडव है रोबा वीडियो को, वहाँ जन क्या क्या बातें खोल के रख देंगे सगरी सगरी, और जो पब्लिक को अच्छी भी लग रही कहीं है, क्योंकि अगर अच्छी ना लगेंगी तो वीडियो कौन देखेगा, कौन देखेगा, करोड़ों में कोई ना देखे। अगर वीडियो में जान ना होगी तो वीडियो में जान होगी, और वीडियो में जान होगी वीडियो में कछु ना कछु सच्चाई भी होगी, क्योंकि जब भी पब्लिक को अच्छी लगे जब भी देखे पब्लिक, वरना तो वही दो चार छः दस पाँच व्यू हज़ार दो हज़ार व्यू रह जा, कौन पूछ रहा हो तीन महीना तेरह में बिन बजावे डेरा में हैं। तो वीडियो में कछु ना कछु जान होगी और पब्लिक को अच्छी लग रही होगी, और जब पब्लिक को अच्छी लग रही है तो पब्लिक देख रही है, और देख रही है तो अपने दिमाग में कछु उतार रही होगी। अब क्या उतार रही है हमें ना मालूम, लेकिन भागो बिल्कुल सरारा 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 है रो वीडियो को कतई। और बीजेपी पार्टी की मोई मोई है रही है, हैं मतलब टेंशन कितनी दे रही होगी आप लगाओ। अगर कोई यूट्यूबर यहाँ हो तो ध्रुव राठी देश में तो कहाँ हो तो केजरीवाल के बैरिंग के आसपास ही हो तो कहीं, हैं, समझ रहे हो ना बात को। लेकिन अब वो कहीं बाहर है, कहीं दूसरे कंट्री में, अमेरिका जर्मनी या कहीं जहाँ भी गई हैं, तो वहाँ सगरी धाराएं नियम कायदे कानून ईडी सीबीआई इनकम टैक्स ये और वो, तो थोड़ा सा फर्क पड़ रहा है। लेकिन वीडियो बहुत बढ़िया चल रही है बंदे की। अब बात है कितना फायदा कौन को होगा नुकसान होगा, हमें कोई यह बात मतलब ना, जो चल रहा हम तो वह बता रहे हैं, ठीक है। बसपा सुप्रीमो अपने चुपचाप बिल्कुल एक एक कदम ऐसे फूंक फूंक कर रख रही हैं और बिल्कुल सीधे सीधे निशाने साध रही हैं, और बात यहाँ तक भी चल रही है, लोग बाग ऐसी ऐसी बात उड़ा रहे हैं, लेकिन हम यह बात की कोई पुष्टि नहीं कर रहे। कभी आप गलत बात को समझने लगो, लोग यहाँ तक कह रहे हैं और अंदाज लगा रहे हैं, बड़े बड़े दिमाग वाले, इतने इतने बड़े जिनके दिमाग हैं, वो सब यह बात को कह रहे हैं कि बसपा सुप्रीमो मायावती ऐसे ऐसे छुप के ते तीर चला रही हैं कि जो सीधो सीधो डबल इंजन को ब्रेक फेल करने वाली बात है। कैंडिडेट जो हैं वो ब्रेक फेल कर देंगे डबल इंजन के, ऐसी ऐसी बात चल रही है। अब क्या होगा क्या नहीं होगा, हालांकि बसपा सुप्रीमो मायावती ने पहले स्पष्ट कह दिए ना इंडिया गठबंधन के साथ हैं और ना ही एनडीए के साथ हैं, बिल्कुल अपने अकेले दमदारी पे चुनाव लड़ेंगे, फायदा नुकसान जागो हो तो वागो है जा, लेकिन हम मजबूती से लड़ेंगे और वही बात पे वो टिकी हुई हैं। लेकिन जो बुद्धिजीवी वर्ग है वह को कहना है कि वो बहुत बढ़िया तरीका ते, अच्छी तरीका ते, अच्छी तरीका ते टिकट को बंटवारो करके और मामले को पाक साफ कर रही हैं बहन जी।
ये बात रही एक अलग। अब आ जाओ गौतम बुद्ध नगर पे, ठीक है। गौतम बुद्ध नगर लोकसभा चुनाव को आगाज है चुको और बसपा सुप्रीमो मायावती ने राजेंद्र सोलंकी को गौतम बुद्ध नगर ते खड़ो करो है। राजेंद्र सोलंकी ने मंगलवार को नामांकन दाखिल कर दियो है। या दौरान उन्होंने एक हलफनामा भी दाखिल करो है, जहां में अपनी कुल संपत्ति को उन्होंने ब्यौरा दियो है। उनकी कुल संपत्ति आठ करोड़ पैंतालीस लाख पचपन हजार रुपया है। साथ ही वह क्लीन चिट है, उनके ऊपर कोई मुकदमा दर्ज नहीं है, बिल्कुल पाक साफ हैं, यानी कि कोई थाने दरबारी कछु कैसो ही नहीं है, कोई उल्टो सीधो कोई मामलो नहीं है। राजेंद्र सोलंकी को पर्सनल ब्यौरा। राजेंद्र सोलंकी, सोलंकी की उम्र करीबन अड़सठ वर्ष है। वो मूल रूप से सिविल लाइन थाना कोतवाली बुलंदशहर के रहने वाले हैं। राजेंद्र सोलंकी एमए पास हैं और वो पूर्व विधायक हैं। उनको तैंतीस हजार रुपया प्रति माह विधायक पेंशन मिले है। या के अलावा एक लाख रुपया प्रति माह किराया भी उनको आवे है। कछु संपत्ति होगी वह को किराया आवे एक लाख रुपया महीना। राजेंद्र सोलंकी के पास केवल एक कार है और करीब दस लाख रुपया के जेवरात हैं। राजेंद्र सोलंकी सांसद पद को चुनाव लड़ रहे हैं। उनको मुकाबलो समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार डॉक्टर महेश नागर और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार डॉक्टर महेश शर्मा ते होगो। उनके साथ प्रस्तावक भी कलेक्ट्रेट पहुंचे और जो नामांकन के दौरान उनके साथ खड़े रहे। बनवारी लाल और राकेश सिंह प्रस्तावक बने हैं। विकास को श्रेय मायावती को जाना चाहिए, ये उन्होंने कही है और ये बिल्कुल सत्यता है कि जितनों नोएडा के अंदर विकास बसपा सुप्रीमो मायावती के कार्यकाल में हुआ है, इतनों आज तक कोई भी सरकार में नहीं हुआ है। अगर बसपा सुप्रीमो एक बार एक पंचवर्षीय योजना और रह जाती तो पूरे एनसीआर की यानी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश की काया पलट है जाती, दिल्ली ते टॉप होतो और देश में नंबर वन होतो। लेकिन दुर्भाग्यवश मुख्यमंत्री नहीं बन पाई लास्ट में, तो विकास कहीं ना कहीं वहीं रुक गो। और बसपा सुप्रीमो के शासन व्यवस्था की आज भी विपक्षी पार्टी के नेता तारीफ कर रहे हैं कि वह जमाने में जो शासन प्रशासन बसपा सुप्रीमो मायावती ने चलाया हो वो काबिल तारीफ है। आप सब तो जानते ही होंगे, लेकिन विरोधी पार्टी के जो बड़े नेता हैं वो भी यह बात की तारीफ करें हैं। राजेंद्र सिंह सोलंकी ने कही है कि पूरे गौतम बुद्ध नगर यानी कि नोएडा समेत यूपी में जो विकास हुआ है उसको वाको श्रेय बहन कुमारी मायावती को जावे है। मायावती के कार्यकाल में नोएडा के भीतर विकास की गंगा बही। केंद्र और राज्य सरकार ने उतनो काम नहीं करो जितनो मायावती ने करो है। मेट्रो ते लेके सड़क और अस्पताल ते लेके यूनिवर्सिटी तक मायावती की देन है। बसपा उम्मीदवार ने आगे कही कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ हूँ। अब तक जो सांसद बने हैं उन्हें केवल अपने लिए कार्य करो है और जनता के लिए कछु नहीं करो है। सबसे ज़रूरी स्वास्थ्य है। स्वास्थ्य के लिए मौजूदा सांसद ने अपने 10 प्राइवेट अस्पताल बना दिए हैं। वो सांसद के साथ मंत्री भी है। या लिया उन्हें ज़िले में एक एम्स अस्पताल लाना चाहिए हो, लेकिन उन्होंने अपनो व्यापार देखो। जब योगी आदित्यनाथ अपने शहर में कई एम्स ला सकें तो मौजूदा सांसद आपके क्षेत्र में एक एम्स बना ही सके है, लेकिन उन्होंने ऐसो नहीं करो क्योंकि ऐसो करने में उनके व्यापार पे असर पड़ जाता। यानी कि देखो कैसी दुखती हुई नस पे हाथ धरो है। बसपा के जो सांसद उम्मीदवार हैं उन्होंने ऐसी नस पे हाथ धरो है कि बिल्कुल दर्द बहुत अंदर तक हुआ होगा, क्योंकि डॉक्टर महेश शर्मा के कैलाश अस्पताल हैं, जगह जगह अस्पताल हैं, हर जगह अस्पताल हैं और अब तो मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा दिखे हैं। लेकिन जो बसपा के उम्मीदवार हैं उन्होंने सीधी सीधी स्पष्ट तौर पे ये सवाल उठाया है कि यहाँ एम्स की स्थापना है सके, गरीबन को इलाज है सके, और लेकिन सांसद जी के क्योंकि अपने अस्पताल हैं उन्हें नुकसान हो तो या नहीं उन्होंने यहाँ कोई एम्स नहीं बनाया। ये मारी है बिल्कुल सीधी चोट, बिल्कुल एकदम सीधी, बिल्कुल पार उतर गो होगो कोई तीर। बात को समझ गए, बात में सच्चाई भी है और हकीकत भी है कि अगर वो चाहते तो एम्स यहाँ पे भी बन सके, और लेकिन वो क्यों चाहते, उनके जब खुद के अस्पताल हैं तो वो बिल्कुल नहीं चाहते, क्योंकि उनको अपना काम खराब हो तो, यानी अपने पाम में कोई खुद कुल्हाड़ी मारे या कुल्हाड़ी पर ही और वहाँ में जाकर पाम मारे, वो बिल्कुल कोई नहीं मारे वो, या लिया वो एम्स बनवाने में उन्हें क्या फ़ायदा, उनकी अपनी दुकान कमज़ोर पड़ जाती। तो बसपा के जो कैंडिडेट हैं उन्होंने बिल्कुल सीधो सीधो निशानों साधो है। आपको वे निशानों कैसो लगो और वीडियो कैसी लगी और देसी बेबाक कैसी लगी कमेंट के माध्यम से बताने की कोशिश करो। और हम दूसरी वीडियो में आपके सामने फिर हाजिर होंगे, और जब तक के नहीं आए देसी देख बिगर ब्रेक बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।